दोस्तों कि आपको पता है कि डॉक्टर सुई लगाने से पहले थोड़ी सी दवाई निकाल के उलेते हैं और सपने में मरने से पहले हमारी आँखे क्यों खुल जाती है जानने के लिए बने रहे ना वीडियो में एंटर दोस्तों कि आप लोगोंने कभी सोचा है कि एक महीने का रिचार्ज प्लें 28 डेस का ही क्यों होता है दरसल ये एक कंपनी की मार्केटिंग स्ट्राटिजी होती है क्योंकि अगर आप 28 डेस को 365 डेस से डिवाइड करेंगे तो 13 आएगा मतलब कि एक कंपनी आप से एक साल के अंदर 12 की जिके 13 बार रिचार्ज करवा लेती है दरसल इसके पीछे का रिचन ये है कि हमारा दिमाग हमें सपने में वही चीज़े दिखाता है जो आज से पहले हमने अपने लाइफ में कभी देखा हो लेकिन हमारे दिमाग को ये नहीं पता होता है कि मरने के बाद actually में होता क्या है इसलिए हमारी आखे खुल जाती है नमर एक दोस्तों क्या आपको पता है कि अगर डॉक्टर्स ने injection लगाने से पहले थोड़ी से दवाई बाहर ने निकाली तो आपकी जान तक जा सकती है क्योंकि इंजेक्शन में दवाई बरते समय उनमें एर बबल्स आजाते हैं और ये एर बबल्स आपकी बॉड़ी में जागर ब्लड ब्लोकेज भी कर सकते हैं और आपकी मौद भी हो सकती है इसलिए डॉक्टर इंजेक्शन लगाने से पहले थोड़ी से दवाई की तरूस एर को बहार निकाल देते हैं